किसान भाइयों अगर आप चाहते हैं कि नांगर या फिर केजविल जिसे आम भासा में हम कल्टीविटर के नाम से जादा जानते हैं दो जिसे लया को हैं कि कि वो सही एलावा जो हम आपको डिखाएंगे वह रहेगा महेंदर और एक युनिक सा स्वराज का तेक्ट तुर्ण करूण एक उसनुकर चैसान भाइयों करनाव की smire अगर आपको बजट कम है, कम कीमत में आप त्रेक्टर ढूंड रहे हैं, तो बिलकुल ये वीडियो को पूरा देखे, मैं धिरज कुमार और आप देख रहे हैं, इंडिया मोटर कार, तो फिर देरी नहीं करते किसानफायों, फटा फटा आपको सारे ट्रेक्टर दिखाते हैं एक दम जल्दी हम आपको डिटेल बताएंगे, तो डिटेलिंग में मेरे साथ रहेंगे, संजर सर, सर आपका स्वागात है मेरे चैनल पर, कैसे हैं सर आप, वडिया, सर किसानफायों के लिए हम क्या के ट्रेक्टर देने वाले हैं, अभी तो फिलाल मेरे पास जो है, जो है, पहले टेक्टर हम यही दिखाते हैं, सर, किसान भाइयों, यहाँ पे D-Series 50-50 यहाँ मिल जाएगा, और 50-50 E-Series यहाँ पे है, दोनों में कुछ फीचर का ही अंतर होता है, बाकी आपको HP पावर अगर आप देखेंगे, तो सिमलर ही मिलेगा, पावर इस्टेरिंग, सिस्टम और किसान भाइयों, E-Series में आपको रिवस प्यूटियों जैसा भी ऑप्सन मिल जाता है, जो डी में नहीं, किसी किसान भाइयों को अगर रिवस प्यूटियों के साथ जाना है, तो वो E-Series के साथ जा सकता है, सर, इस टेक्टर के हम क्या डिमांड कर रहे हैं, सर, इसमें नगुषेबा लगेट है, सर, शरुवात महीं बता दीजें पेपर वगर का क्या कुछ होने वाला है, इसमें जो अपन जो पेपर जो है सर, कम्प्रेट मिलेगा, मेरे तरफ से पेपर कम्प्लेट मिलेगा, सामने वोले कस्टमर को नाम ट्रांस्पर करवाना पड़े इसमें वो कम्प्रीट है, जितना आप सारा चीज़ बोल रहे है, ना इसमें नगुषेबल है, नेगुषेबल के साथ भी है, उपर खर्चा और कुछ नहीं देना होगा, बिल्कुल, और किसान भाइयो, फिर हम आपको दिखाते है, 50-50E मोडल, इससे पहले जो आपने इसमें बड़े मिल जाते हैं, इसके अलावा किसान भाइयो, यह जो ट्रैक्टर है, इसमें आप निकाल सकते हैं, 40-42E मोडल है, इसका आम ने रखा है 475,000 रुपे रेट, इसमें भी नोगशेबल है, सारा चीज़ यह पुरा कम्प्लेट करके रिखी हुई गाड़ी है, सर बिलकुल, और किसान भाइयो, टायर का भी कंडिशन आप वीडियों, पूरी डिटेल में हम आपको दिखाते भी चल रहे हैं, उसके बाद फिर हम आगे दिखाते हैं, किसान भाइयो, जॉन्डर की एक सबसे ज़्यादा पसंद करने वाली किसानों के बीच में, 350-10 वो भी अगर छोटे-मोटे अगर खर्चे कर दिए, यसे फ्रन टायर वगरे में, तो ये ट्रैक्टर आपको काफी फायदे का सौधा भी हो सकता है, 55 HP का 350-10 पॉपलर है, 55 HP में आपका ये 50-55 E मौडल भी मिल जाएगा, वो सारे फीचर्स इसमें मिल जाते हैं, किसान भाइयो, जो आपके जो नए ट्रैक्टर आ रहे हैं, जो आज अगर आप खरीदने जाएंगे, तो 55 HP पे उपर वाले में, रोटरी पंप आपको कमपनी फिटेड ही मिलने वाला है, फिर एक और ट्रैक्टर में आपको दिखाता हूँ, 350-05 ये सेम ही 350-10 है, जैसा ही आपको फीचर्स मिल जाता है, लेकिन ये 50 HP का होता है, ये भी 55 का ही आएगा, ये 2019 मौडल है, इसका आपने 55-05 लाग रुपर रेट रखा हूँ, इसमें नवशेबल है, जिसका टायर कंडिशन आप देख सकते हैं, चारो आपको बहतर मिल जाएगा, कम्प्रिट फीचर्स जोंडियर के ट्रिक्टर में आपको मिल जाता है, कमफर्ट के मामले में आपको अरामदा एक सीट, साइड ग रिमांड करें, यह भी सेम 14 मौटल है, इसका भी हमने 3.5 लाग रिपरेटर का हुआ, इसमें आपको कम कीमत भी किया जाएगा आपके लिए, और जो आपको कमी बेसिक लगता है, वो भी करके दिया जाएगा, साथ ही सुरुवात में आपको बता दिये, कि सर्विसिंग अग सर की तरफ से रहेगा, सर फइने सुईदा वगर भी हम दे रहे हैं यहाँ पर, हो जाएगा, साथिस गड़ बाहर भी दे रहें सार, ने सर चाथिस गड़ वालिक दे रहे हैं, उसके बाद किसान भाइयो, एक ऐसा यूनिक पीस आपको मैं दिखाता हूं, एक ऐसा नगीना, जो जॉन डियर के इस टेक्टर को बहुत जादा लोग पसंद करते हैं और इसका लोग ना सर्च करने के बाद भी ये टेक्टर नहीं मिलता है ये ऐसी वाली टेक्टर है सबसे पहले चीज इसमें आपको न्यू ब्राण टैर गुड एर का लगा हुआ मिल रहा है वो भी 16,9,28 का क्योंकि ये 55 HP की केटेगरी है दूसरा सबसे इसका प्लस पाइंट है क्योंकि ये जो टेक्टर है ये काला चेचिस या ब्लेक चेचिस जिससे कहा जाता है वो टेक्टर है सामने के टैर भी आपको नए लगा के दे रहे है पुराने जनरेशन के जितने भी टेक्टर रहे है वो काफी ज़्यादा पावर प्रेडूस करने के लिए माने जाता था उसमें एक ये टेक्टर गीना जाता और इसकी डिमांड करने है आज भी लोग सर इसको बहुत ढूंटे है क्योंकि इसका पावर जो आज के 53-10 फेल हो जाएगी लेकिन ये उस जगह से भी निकल जाएगा ऐसा इंजन पावर इसमें आपको देखने को मिलेगा चलिए किसान भाई ये तो अब हम आपको कम बजट वाले भी टेक्टर की और लेकर आ चुके है लेकिन उससे पहले जो आपके मन में सवाल है मैं सर से पूछना चाहता हूं सर जो किसान भाई ले जाता है डेक्टर सुरवाती दिनों में उनका मन में ये संकर रहता है पूरी नई वाली फिल आपको कराएंगे किसान भाई हो परेंटी गरेंटी भी आपको सर जो है यहां पे जोन डियर के साथ देने वाले इसके हम क्या डिमांड करने साथ इसके साथ नांगर केज़ विल साथ में कम्प्लीड इंक्लूड है यह डाइलाग रुपे हमने रेट रखा इसमें नगशेबल है लेगो सेबल 49 HP किसान भाईयो जो पावर्फुल इंजन के साथ आपको ओल्ड लुक में ओल्ड इंजन के साथ आपको मिल जाएगा इसके हम क्या डिमांड कर रहे हैं सर यह एक्षन में 2910 का है ट्रेक्टर सवराज 744-42 HP यह हमने इसका 1,75,000 रुपर रेट रखा हुआ है इससे नगशेबल सिर्फ 1,75,000 म मॉडल यह आप ले सकते हैं सराज का काफी पसंद की जाने वाला था यह उस समय का दौर था हाला कि अब यह बंद हो चुका है 744 FE लेकिन अभी भी पॉपलर यह डिजाइन बंद हो चुका है 100 चेंज हो चुका है बिल्कुल यह उपर के बोनेट वगर बदलने के बात भी अ आने वाली छोटे पेकेड में बड़ा धमाकी वाली ट्रैक्टर अब हम आपको दिखाते हैं जिसमें आपको देखने को मिलेगा सुराज का 724 एक्से मॉडल यह जो है और चेट के नाम से आता है जिसमें आपको लोडर वगर आप इसमें देख सकते हैं इसमें आपको कोई अलग से कुछ भी कराने के जरुवत नहीं सारा वर्क कर रहा है है हाइड्रूलिक सिस्टम डिस्ट्रिबूटर सब चीज इसमें बैठा हुआ है किसान भायों और सब वर्क सेल्पी स्टार्ट सर इसकी हम क्या तिन लाग पशेतर रुप इस कम ने रेट रहता है कम्प्रीट सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल इस टेक्टर के साथ वह भी काम ले सकता है उसके बाद किसान भायों एक और यहां पर हम ट्रेक्टर दिखा देते हैं 49 HP में सुनालिका का डी आई 35 काफी सक्सेज किसान भायों खास करके कल्टीवेटर को लेके अगर आप कल्टीवेटर क यही काम करना चाहते हैं तो यह टेक्टर आपको कभी भी निरास नहीं करेगा काफी अच्छा प्रफॉर्मेंस देगा डीजल खपत भी किसान भायों इसमें 3.5 लीटर से लेके 4 लीटर तक का डीजल खपत इसमें माना जाता है बहुत बेस्ट प्रफॉर्मेंस वाली टेक् किसान भायों अगर आप चाहते हैं कि नांगर या फिर केजबिल जिसे आम भासा में हम कल्टिविटर के नाम से जादा जानते हैं वो दोनों यहां पर अबलेबल हो जाएगा काफी कमी कीमत में एक आपको अगर सिंगल पीस चीए या ज़्यादा पीस भी चीए तो वो दोन के दोनों यहां पर अबलेबल हो जाएंगे किसान भाईयों यहां का कैसे लगा नीचे कमेंट करके जरूर बताना हमारी कोशिस है कि आप घर बैठे ही पूरी टेक्टर की प्राइजिंग और मॉडल कंडिसन सारे चीज आपको घर बैठे ही मालूम चल सके सर बहुत बहुत जय हिंज, जय भारत, जय शत्यसगड़